दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप वृद्धा पेंशन योजना का ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं। अगर आपके परिवार में कोई भी वृद्धजन है तो उनका आप पेंशन का अप्लाई कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में आपको बताऊंगा। अगर मान लीजिए आप किसी और का करना चाहते हैं, अपने परिवार में न करके किसी और का करना चाहते हैं, तो बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, घर बैठे अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं। चलिए मैं आपको लैपटॉप के स्क्रीन पर दिखाता हूँ कि किस तरह से आप अपना ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो इस वीडियो में आपको वृद्धावस्था पेंशन योजना का ऑनलाइन अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो फ्रेंड सबसे पहले आपको सर्च कर लेना होगा S S P Y U P dot G O V dot in. इसको सर्च करने के बाद आप इस पोर्टल पे आ जाएंगे। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से क्लिक करके सीधे आप इस पोर्टल पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं वृद्धावस्था पेंशन, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे लिख रहा है ऑनलाइन आवेदन करें, तो इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस। तो यहाँ पर फ्रेंड आपको अपना जनपद सेलेक्ट कर लेना होगा, जो भी आपका जनपद है। तो मेरा है कुशीनगर, कुशीनगर मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे अगर आप नगर में रहते हैं तो नगर पे, अगर ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तो ग्रामीण पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपका जो भी तहसील है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपका जो भी ब्लॉक है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपका जो भी ग्राम पंचायत है उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं कोई सा भी ग्राम पंचायत यहाँ पे सेलेक्ट करके आपको डेमो के लिए दिखा रहा हूँ। और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं लिखा है विलेज या गांव, तो इस पे आपको क्लिक करके और यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं आवेदक का नाम, और यहाँ पे देख सकते हैं Hindi में लिखा है नाम जो आधार कार्ड पर अंकित हो, तो आपके जो आधार कार्ड पे नाम लिखा है वही सेम टू सेम यहाँ पर आप लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे लिंग, अगर मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल, अगर अदर है तो अदर। तो यहाँ पे आ, मैं मेल का करने वाला हूँ तो मेल पर मैंने क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ पे जन्म तिथि, तो जन्म तिथि यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा इस पे क्लिक करके, और यहाँ पे आप जन्म तिथि को सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे जन्म तिथि को सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं पिता या पति का नाम, जिसका भी आप आवेदन कर रहे हैं, वो अगर लेडीज का कर रहे हैं तो उसके हस्बैंड का नाम लिख दीजिए, अगर किसी जेंट्स का कर रहे हैं तो उसके पिता का नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा। श्रेणी आप किस में आते हैं, ओबीसी, एससी, जनरल, माइनॉरिटी, तो यहाँ तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे संपर्क सूत्र, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना होगा और यहाँ पर भी आपको मोबाइल नंबर अपना डाल देना होगा। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे पूरा पता आपको लिख देना होगा, जैसे विलेज, आप अपने विलेज का नाम लिख दीजिएगा, पोस्ट और डिस्ट्रिक्ट जो भी है वो लिख दीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं बैंक का विवरण, तो बैंक का विवरण पे क्लिक करने के बाद आपका जो भी बैंक होगा उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पे मैं सेंट्रल बैंक सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे बैंक शाखा का नाम, तो आपके ज़िले में जितने भी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के शाखा रहेंगे वहाँ पे आ जाएंगे। तो इंदरपुर मेरा है, यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया। देख सकते हैं ब्रांच सेलेक्ट करते ही एफएससी कोड यहाँ पे आ चुका। उसके बाद यहाँ पे खाता संख्या डाल देना होगा, जो भी आपका खाता संख्या है, और उसके बाद खाता संख्या दोबारा दर्ज करें, मतलब फिर से आपको दोबारा यहाँ पे री एंटर करना है। और उसके बाद थोड़ा सा नीचे आते हैं और यहाँ पे लिखा आय का विवरण। यहाँ पे फ्रेंड आपको अब आपने जो आय प्रमाण पत्र बनाया है उसका एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा। और यहाँ पर फ्रेंड जो इनकम सर्टिफिकेट है, सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या वहाँ पे लिखा होता है, उसको डाल दीजिएगा। डालने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं दस्तावेज अपलोड करें। तो यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं अपलोड रंगीन पासपोर्ट के आकार की फोटो। तो यहाँ पे आपको पासपोर्ट साइज फोटो रंगीन जो है वो यहाँ पे अपलोड कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं साइज 20 के बी से कम की ही होनी चाहिए। अगर आपका साइज ज़्यादा है तो आप इलेवन जोन डॉट कॉम पे जा करके और मेरा पिछला वीडियो भी देख सकते हैं कि किस तरह से साइज कम करना है, उस तरह से आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं अपलोड जन्मतिथि या आयु प्रमाण पत्र। तो फ्रेंड बहुत सारे लोग यहाँ पे परेशान हो जा रहे हैं कि आ, मेरे पिताजी या मेरी दादी जी 60 साल की हो गई हैं, उनका जन्म प्रमाण पत्र नहीं है। तो फ्रेंड आपको जन्म प्रमाण पत्र अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है, आप उनका आधार कार्ड ही अपलोड कर दीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं ये पीडीएफ में होना चाहिए और यहाँ पे 200 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आते हैं और यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन पे यहाँ पे चेक मार्क लगा देना होगा और ये जो कैप्चा है कैप्चा भर के सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। सबमिट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे लिख रहा है वृद्धा पेंशन पंजीकरण फॉर्म सफलतापूर्वक भरा जा चुका है, आपका पंजीकरण संख्या है और यहाँ पे आपका पंजीकरण संख्या यहाँ पे आ चुका है। तो फ्रेंड इसको आप कॉपी कर लीजिएगा या आप मोबाइल में फोटो खींच लीजिएगा ताकि ये भूले मत, या इसे आप कहीं पे नोट भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे लिख रहा है कृपया आवेदन की स्थिति के लिए यहाँ क्लिक करके लॉगिन करें, तो आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं सेलेक्ट पेंशन स्कीम, इस पे आपको यहाँ पे जो भी आपका पेंशन है, जैसे मेरा है ओल्ड एज पेंशन, तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपने कॉपी किया था यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा। उसके बाद जो मोबाइल नंबर आप वहाँ पे डाले थे वही मोबाइल नंबर आप यहाँ पे डाल करके और सेंड ओटीपी पर आप क्लिक कर दीजिएगा। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपने जो मोबाइल नंबर दिया था उस पर एक ओटीपी जाएगा छः अंक का, उस छः अंक की ओटीपी को आपको यहाँ पे डाल देना होगा और ये जो कैप्चा है कैप्चा डाल के लॉगिन पे आपको क्लिक कर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है आ, पेंशन स्कीम या और उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर आ चुका, अप्लीकेंट का नेम आ चुका और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं स्टेप वन अभी कंप्लीट हुआ है, स्टेप टू स्टेप थर्ड अभी बाकी है। तो आपको यहाँ पे स्टेप टू पर क्लिक कर देना होगा। तो फ्रेंड स्टेप टू पे क्लिक करने के बाद ऊपर देख सकते हैं आवेदन पत्र संशोधन के लिए खुला है, समाज कल्याण अधिकारी को भेजने के लिए फाइनल सबमिट करना आवश्यक है। फ्रेंड सेकंड स्टेप में आपको बारीकी से सब कुछ यहाँ पे देख लेना होगा कि कुछ भी गलती अगर रहेगा तो यहाँ पे यहाँ पे सुधार कर सकते हैं।
तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख लीजिएगा, तो मेरा यहाँ पे सब कुछ सही है। तो यहाँ पे मैं कैप्चा डाल के कैप्चा डाल के फाइनल सबमिट पर क्लिक कर दे रहा हूँ। अगर मान लीजिए आपका कुछ भी गलत है तो उसको सही करके और यहाँ पे आपको कैप्चा डाल के अपडेट डिटेल पर क्लिक कर दीजिएगा तो वो अपडेट हो जाएगा। तो फ्रेंड मेरा सब कुछ सही है, इसलिए यहाँ पे मैंने कैप्चा डाल के फाइनल सबमिट पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। फाइनल सबमिट पे क्लिक करने के बाद एक पॉपअप आएगा ओके, तो ओके पर आपको क्लिक कर देना होगा। ओके पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं सेकेंड स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे बाकी है थर्ड स्टेप, तो थर्ड स्टेप पे आपको क्लिक कर देना होगा। थर्ड स्टेप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका डिटेल आ जाएगा और यहाँ पे आवेदक का नाम यहाँ पे आ चुका है। देख सकते हैं लिखा है नाम जो आधार कार्ड पे अंकित है। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड थर्ड स्टेप में आपको अपना आधार नंबर डाल देना होगा। आधार नंबर डालने के बाद आपको चेक मार्क लगाना होगा और ये जो कैप्चा है कैप्चा डाल के क्लिक फॉर आधार ऑथेंटिकेशन पे क्लिक कर देना होगा। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं आधार सत्यापन प्रयास की संख्या तीन। अगर तीन बार आप अपना आधार नंबर गलत लिख देते हैं तो ये जो रजिस्ट्रेशन है लॉक हो जाएगा, आप यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड आपको बहुत ही ध्यान से यहाँ पे आधार नंबर डाल करके और क्लिक फॉर आधार ऑथेंटिकेशन पे क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद ऊपर लिख रहा है are you sure to Aadhaar demography authentication, तो ओके पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। ओके पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं आधार ऑथेंटिकेशन सक्सीडेड यहाँ पे लिख रहा है और प्रोसीड फॉर फाइनल प्रिंट इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। और क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे step one, step two, step third यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो फ्रेंड वृद्धावस्था पेंशन योजना का जो आवेदन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब बाकी रह चुका है प्रिंट आउट निकालना। तो यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है प्रिंट एप्लीकेशन, तो इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। प्रिंट एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड ये एरर आ जा रहा है। तो फ्रेंड आपको मैं आप बता दे रहा हूँ कि फाइनल प्रिंट निकालने के लिए मेरे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, उस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं रिकॉर्ड not found लिख रहा है, तो ओके पर आपको क्लिक कर देना होगा। और ओके पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे खाली खाली शो हो रहा है। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं जो यहाँ पे लिंक है, तो देख सकते हैं लिंक में यहाँ पे इकतीस उनचास लिखा है। तो लिंक इसको कॉपी करके और जो आपने रजिस्ट्रेशन नंबर पेस्ट कॉपी किया था उसको यहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं पेस्ट कर दिया। उसके बाद यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं इकतीस उनचास यहाँ पर भी लिखा है, यहाँ पर भी मैं पूरा यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दे रहा हूँ। फिर से लास्ट में यहाँ पे देख सकते हैं इकतीस उनचास लिखा है, तो यहाँ पर भी मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ। और पेस्ट करने के बाद आपको एंटर प्रेस कर देना होगा। एंटर प्रेस करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ गया और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं हमारा जो प्रिंट आउट है वो निकल जाएगा। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप वृद्धावस्था पेंशन योजना का ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और उसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में बस इतना, मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।